एक शहर में बहुत सारे यूथ जो हैं वो शराब की लट का शिकार हो रहे थे वो पढ़ने लिखने और अच्छा काम करने की जगए शराब पीते थे और वो जनरेशन खराब हो रही थे तो एक बार एक व्यक्ती ने सोचा कि इनको सही रास्ते पे लाना चाहिए उसने एक बहुत बड़ी मीटिंग का आयोजन किया और उसमें एक बहुत ही जोश्य भरागवा बाश्र दिया उसने कहा क्या आप जानते हैं कि इस शहर का सबसे अमीराद में कौन है क्या आप जानते हैं कि इस शहर में सबसे बड़े घर में कौन रहता है क्या आप जानते हैं कि किसकी बीबी सबसे महंगे हीरे जवाराद के ज्वैलरी स्पेहनती है अगर आप नहीं जानते तो मैं शराब का दुकानधार है जो हमारे महले में दुकान लगाता है। एक यंद कपल जो है उसके पास आया और उसे कहा की से साथ मैंने जिंधी में इतना बढ़िया भाषन कभी नहीं सुना। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने इतना सुन्दर मार्दर्शन किया हमारा तो वो जो विक्ति था वो बढ़ा खुश हो गया और उसने उसे पूछा मुझे बड़ी खुशी है कि आप अब शराब छोड़ देंगे उसने कहा नहीं नहीं आपको लगता है कुछ गलत हुई है दरसल हम इस महले में अपनी शराब की खुद की दुकान खोलना चाहते हैं तो दोस्तों यह जो कहानी है इससे हमें यह पता चलता है कि हम लोगों का अच्छी बात भी अगर सिखाएं तो लोग उसको अक्सर सीखते नहीं है जो information है knowledge है ज्यान है वो अपने में अच है हमें स्वस्त बनाता है निरोग बनाता है और उसी खाने को अगर हम गलत तरीके से खाएं या एक्सिस में खाएं तो वही बीमारी को भी जन देता है इसी तरीके से जो ग्यान है अगर वो सही विक्ति के पास पहुंच जाए तो उसकी जिन्दगी बनाता है और अगर गलत विक्ति के पास पहुंच जाए उसकी जिन्दगी बरबाद कर सकता है दोस्तों आज के समय ग्यान चारों तरफ अविलेबल है इंटरनेट पे अविलेबल है किताबों में अविलेबल है लोगों से हमें पता चलता है सोशल मीडिया से हमें पता चलता है लेकिन मुखी चीज य अजिसे हमारी जिंदगी बहतर बने युसी ग्यान को हम ग्लत तरीके से अगर हम चाहें तो ऊज़ें का सही है अपनी जिंदगी बहतर बना सकते हैं और एक अच्छी जिंदिगी खुशहाल जिन्दगी जी सकते हैं